नमस्कार, india top news में आपका स्वागत है। ब्रेकिंग न्यूज उन्नाव। उन्नाव में 9वीं की छात्रा की गैंगरेप के बाद हत्या। पुलिस चौकी से 50 मीटर दूर मिला शव। 24 घंटे में युवातियों की हत्या से हड़कंप। रिपोर्ट मोहम्मद इरफान खान। एंकर खबर उन्नाव से है। यहां गुरुवार सुबह दलित लड़की की गैंगरेप के बाद हत्या कर दी गई। शव पुलिस चौकी से 50 मीटर दूर सड़क पर पड़ा मिला। शव वाहन से कुचले जाने के कारण क्षत विक्षत हो गया। परिजनों ने आरोप लगाया है कि बेटी की गैंगरेप के बाद गाड़ी से कुचलकर हत्या की गई है। लड़की रात 12 बजे से ही लापता थी। लड़की 9वीं की छात्रा थी। परिजनों का ये भी कहना है कि पुलिस ने बिना बताए शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। जानकारी होने पर ग्रामीणों ने परियर हाईवे पर जाम लगा दिया। करीब 7 घंटे तक जाम की स्थिति बनी रही। परिजनों ने चार अज्ञात लोगों पर गैंगरेप का केस दर्ज कराया है। उधर, पुलिस ने किसी तरह लोगों को समझाकर मामला शांत कराया। वीओ लड़की के चाचा ने सफीपुर थाने में शिकायत दर्ज कराई है। उन्होंने कहा, मेरी भतीजी कल रात फोन से किसी से बात कर रही थी। इसके बाद वह बाहर गई, तभी से घर नहीं लौटी। रात करीब 12 बजे वह घर से बाहर गई थी। वहीं से उसे कुछ लोग जबरन उठाकर ले गए। उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किया गया। फिर उसकी गाड़ी से कुचलकर हत्या कर दी। हत्या के बाद शव को शराब ठेके के पास और पुलिस चौकी से महज 50 मीटर दूर फेंक दिया। वहीं पुलिस ने परिजनों की तहरीर पर चार अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया है। प्रभारी निरीक्षक पवन कुमार सोनकर को जांच अधिकारी बनाया गया है। उन्होंने बताया कि रात से ही किशोरी लापता थी। पहचान न होने पर पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया। फिलहाल एक युवक को हिरासत में लेकर पूछताछ की जा रही है। बताया जा रहा है कि हिरासत में लिए गए युवक से ही छात्रा कल रात में बात कर रही थी।
भेजा गया है। परिजनों ने जाम लगाया और यह उनका कहना है कि हत्या है। अब तक प्राथमिक जांच में आपने क्या पाया है, किस तरह की कार्यवाही और क्या आश्वासन दिया?
आज सुबह इसमें एक परियर में एक्सीडेंट की सूचना पहले पुलिस को प्राप्त हुई थी। बाद में इसमें परिजनों द्वारा हत्या का आरोप लगा करके तहरीर दिया गया है। तहरीर पंजीकृत करके और इसमें एफआईआर दर्ज किया जा रहा है। पोस्टमार्टम करा करके इसमें जो भी विधिक कार्रवाई होगी और जो भी इसमें अभियुक्त शामिल होंगे, इनके विरुद्ध कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी।
परियर चौकी इंचार्ज खिलाफ के खिलाफ भी आरोप लगाए गए।
उसके बारे में हम अलग से विभागीय अपनी जांच करेंगे।